Hello friends, welcome to World Paakshala. आज हम बनाएंगे baigan Ke Kofte. चलिए उसकी प्रोसेस चालू करते हैं। एक कुकर में मैंने एक कप रफली चॉप प्याज लिया है, एक कप Tomato लिया है, बड़ा बड़ा पीसेस में काट लिया है। इसमें अभी हम आठ से दस काजू डालेंगे, एक बड़ा चम्मच Fennel Seed डालेंगे, ये खरबूजा के सीड है। अभी हम इसमें आठ से दस लहसुन की कलियां डालेंगे। धनिया के डंठल डाल रही हूँ मैं, आप इसके जगह पे धनिया भी डाल सकते हो। और मैं आधा कप पानी डालूंगी और कुकर का ढक्कन अच्छे से बंद करेंगे और हम इसे तेज़ आंच पे दो सीटी आने तक पका लेंगे। चलिए अभी बैगन को काटेंगे। ये कोफ्ते की तैयारी हम कर लेंगे। बैगन को ऐसे दो हिस्सों में मैंने काट लिया है। इसके अंदर अगर कोई कीड़ वगैरह है तो वो साफ़ कर ले, इसलिए इसे आधे में काटना ज़रूरी है। और ये देखिए, ऐसे ग्रेटर से बड़े वाले साइड से इसे अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। मैं देखिए कैसे ग्रेट कर रही हूँ। इसी तरीके से हम सारा बैगन कद्दूकस कर लेंगे। आप पतले वाले से भी कर सकते हो, बट मैं मोटे वाले से ही प्रीफर करती हूँ। इसी प्रकार मैंने पूरा बैगन कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच रगड़ के अजवाइन डालेंगे, आधी चम्मच सौंफ का पाउडर, पाव चम्मच हल्दी, पाव चम्मच तीखी लाल मिर्च का पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच चावल का आटा डालेंगे। साथ ही में हम एक चम्मच Cornflour डालेंगे, पाव चम्मच नमक डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से एक बार मिला लेंगे। इसे अच्छे से मिलाना ज़रूरी है। उसके बाद हमें उसमें कितना पानी है, कितना मॉइस्चर है देख के बेसन डालना है। और मेरे इसमें ज़्यादा मॉइस्चर है इसलिए मैं एक चौथाई कप बेसन डाल रही हूँ। आपके इसमें अगर कम है मॉइस्चर तो आप कम बेसन का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि ज़्यादा होने से हमारे कोफ्ते सख्त हो जाएंगे। बट जैसे ही हम नमक डालेंगे बैगन में, वैसे ही हमारा बैगन को पानी छूटेगा और बहुत ज़्यादा मॉइस्चर रिलीज़ करेगा। इसे अच्छे से मिला के हम एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। ये देखिए मेरा एक डो रेडी है। इसके अभी हम छोटे-छोटे गोले बनाएंगे। आपको बड़े कोफ्ते चाहिए तो आप बड़े भी बना सकते हो, बट मैं एक लेमन साइज़ बॉल बना रही हूँ।
इसी तरीके से हम सारे बॉल रेडी कर लेंगे। आप छोटे बड़े कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए मेरे सारे बॉल रेडी हो चुके हैं। मैं थोड़ी देर बाद तलने वाली हूँ, इसलिए मैं थोड़ा सा इस पर Cornflour डाल रही हूँ ताकि वो चिपके ना बर्तन को। अगर आप तुरंत तलने वाले हो तो Cornflour ना डालें। और इसे अच्छे से हिला लेंगे कि बॉल के चारों साइड में Cornflour अच्छे से लग जाए। और अभी चलते हैं आगे के प्रोसेस में। उसके लिए मैंने कढ़ाई में अच्छे से तेल गरम करने के लिए रखा है। अब तेल अभी अच्छे से गर्म हो चुका है, इसलिए हम ये एक बॉल डालेंगे। और अगर बॉल अच्छे से सीजल हो रहा है मतलब तेल गरम है, और बाकी भी हम सारे बॉल डाल देंगे। जब आप ये कोफ्ते के बॉल डालें तब गैस की आंच तेज पे रखिए, धीमी ना रखिए, क्योंकि जैसे गरम तेल में बॉल ठंडे बॉल जाएंगे तेल का टेम्परेचर कम हो जाता है। इसके लिए जब डाल रहे हो तब गरम तेल में डालें, बट ध्यान रखिए कि तेल आप पे उछले नहीं। बाद में जैसे अभी डाल के हो गए, मैंने गैस की फ्लेम कम कर दी है और इसे अच्छे तरीके से पाँच से सात मिनट हम पकने देंगे। आप एक दो बार बीच में चला भी सकते हो। देखिए हमारे कोफ्ते कितने अच्छे से उबल रहे हैं। ये देखिए हमारे कोफ्ते में कितना सुंदर सुनहरी कलर आया है। इसे अभी हम और दो मिनट पकने देंगे, उसके बाद निकालेंगे। हमारे कोफ्ते पूरे पक चुके हैं, अभी हम इसे निकाल रहे हैं। मैं एक टिश्यू पेपर पे निकाल रही हूँ, सो इसका जो एक्सेस ऑयल है वो पूरा एब्जॉर्ब हो जाए। इसी तरीके से मैं सारे कोफ्ते तल लूँगी। देखिए मैंने सारे कोफ्ते तल लिए हैं। अभी इसे हम साइड में रखेंगे और आगे की प्रोसेस चालू करेंगे। जो हमारा कुकर है वो भी ठंडा हो चुका है। अभी हम इसे हैंड मिक्सी के सहायता से एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। आप नॉर्मल मिक्सर में भी पीस सकते हो, वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है कि हैंड मिक्सी से ही पीसना है। और मैं ये पेस्ट रेडी कर लूँगी। ये देखिए ग्रेवी बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में चार बड़े चम्मच तेल डाला है, उसमें एक बड़ा चम्मच घी डाल रही हूँ और इसे घी और तेल को एक बार चलाएंगे हम और इसे अच्छे तरीके से गर्म होने देंगे। ये देखिए हमारा तेल भी गर्म हो चुका है। अभी हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच शाह जीरा, पाव चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच बड़ी सौंफ का पाउडर।
दो बड़े चम्मच कसूरी मेथी, इसे मैंने 10 मिनट के लिए भिगो के लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी Chilly Powder, आधी छोटी चम्मच रेगुलर Chilly Powder, पाव छोटी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच धनिया पाउडर, पाव चम्मच जीरा पाउडर और इसे अच्छे से चला लेंगे। अभी जो हमने Tomato की पेस्ट बनाई है वो डाल रही हूँ मैं, और इसे भी हम अच्छी तरीके से हमारे मसाले में अच्छे तरीके से मिला लेंगे। आपको एक सा मिलाना है। देखिए मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब मैं अदरक का पेस्ट डालूँगी जो मैं पहले ही तेल में डालना भूल गई थी, और इसे भी हम अच्छे से चला लेंगे और मिला भी लेना है अच्छे से। देखिए अभी से हमारे ग्रेवी का कलर कितना सुंदर आया है, क्योंकि हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, वो तीखे में तो कम होती है बट हमारे कोई भी सब्जी को कलर बहुत अच्छे से देती है। इसे मैं अभी ढक्कन रख के पाँच से सात मिनट तक पका लूँगी। ये देखिए पाँच मिनट बाद मैं एक बार इसे चला रही हूँ। अभी से इसमें तेल छूटना चालू हो गया है। अभी इसमें हम दो चम्मच धनिया पत्ता कट के डालेंगे। मैं हमेशा धनिया पत्ता थोड़े से कम कुक वाले ग्रेवी में डालना पसंद करती हूँ। अगर आपको अच्छा लगता है लास्ट में डालना तो आप लास्ट में भी डाल सकते हो। इसी के साथ मैंने आधी चम्मच नमक डाला है और इसे अभी हम अच्छे से चला लेंगे। ये याद रखिए कि ये आपके कढ़ाई को बहुत चिपकेगा इस स्टेज में, क्योंकि हमने मगज बीज और काजू डाला है, तो आप अच्छे से चलाते रहिए। अभी इसे ढक्कन रख के मैं दो मिनट और पका लूँगी। दो मिनट पकाने के बाद देखिए हमारा पूरा तेल बाहर आ चुका है। अभी इस, इसमें मैंने पाव चम्मच छोटी चम्मच से गरम मसाला डाला है। दो बड़े चम्मच में मावा डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हो। और इसे अच्छी तरीके से हम चला लेंगे। साथ में हमारा गर्मी से मावा पिघल जाएगा और हमारे ग्रेवी को एक अच्छा रिच टेक्सचर देगा। अभी मैं डालूँगी इसमें एक बड़ा चम्मच Tomato केचप।
एक अच्छा सा फ्लेवर देता है टोमेटो केचप और थोड़ा मीठा भी होता है तो हमारा टमाटर की थोड़ी खटास भी बैलेंस हो जाती है। अब इसे हम अच्छे से चला लेंगे। और ये देखिए ग्रेवी थिक हो चुकी है, उसका बैलेंस करने के लिए मैं आधा कप पानी डाल रही हूँ। अगर आपकी ग्रेवी आप ज़्यादा भी डाल सकते हो अगर आपकी ग्रेवी थिक हो जाए तो। और इसे अभी हम ढक्कन रख के दो से तीन मिनट एक से दो बॉईल आने तक उबलने देंगे। ये देखिए हमारी ग्रेवी कितने अच्छे से उबल रही है। अब इस उबलते हुए ग्रेवी में हमें ढक्कन निकाल के सारे हमने तल के रखे हुए कोफ्ते डाल दूँगी। कोफ्ते ग्रेवी में डालने से कोफ्ते के अंदर भी ग्रेवी का फ्लेवर जाता है, जो बहुत अच्छा लगता है। और ये कोफ्ते थोड़े सख्त होते हैं तो ग्रेवी में अगर ये उबलते हैं तो सॉफ्ट भी हो जाते हैं। इसे मैंने चला लिया है। अभी मैं ढक्कन रख के इसे पाँच मिनट उबलने दूँगी। ये देखिए हमारी ग्रेवी कितने अच्छे से उबल चुकी है। अब इसे मैं एक बार चलाऊँगी और ये सब हमें लो आंच पे करना है, नहीं तो ग्रेवी नीचे से जलना चालू हो जाएगी। और इसे चला के हमारी ग्रेवी रेडी है। गैस की फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दी है। आगे के प्रोसेस में इसे परोसते हैं। एक बाउल में मैं ग्रेवी निकाल रही हूँ, साथ में कोफ्ते भी डालेंगे। और ये देखिए हमारी ग्रेवी और कोफ्ते कितने सुंदर दिख रहे हैं। ये देख के ही मुंह में पानी आ रहा है। ग्रेवी का रंग कितना सुंदर लाल केसरी के बीच में आया है। अब इसे मैं धनिया पत्ते के साथ गार्निश करूँगी और ऊपर से फ्रेश फेटी हुई मलाई डालूँगी। आप इसके लिए फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं बाज़ार वाली, या अपने दूध की रेगुलर मलाई थोड़ा सा चम्मच से चला के वो भी ले सकते हो। ये क्रीम से टेस्ट भी अच्छा आता है और आपकी सब्ज़ी भी दिखने में लजीज लगती है। ये देखिए हमारी सब्ज़ी कितनी सुंदर दिख रही है, देख के मेरे मुंह में पानी आ रहा है। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। Thanks for watching.